असलाम वालेकुम, मेरा नाम डक्टर महम्मद मोसन है और मेरे YouTube चैनल का नाम भी डक्टर महम्मद मोसन के नाम से है Please मेरे चैनल को लाइक करें, सब्क्राइब करें और और आगे फारवर्ड करें मैं आज आपको जर्सी काओ के बारे में थोड़ी सी इन्फार्मेशन देना चाहता हूं क्योंके माशला पाकिस्तान में काफी लोग जर्सी के बारे में दिल्चस्पी रखती हैं और मेरा भी फास्ट टाम एक्सपीरियंस हुआ है जर्सी पे काम करने का तो मैं थोड़ा सा प्रिफ कर देना चाहता हूं सबसे पहले हम जर्सी काओ की प्रोडक्शन के बारे में बात करेंगे अगर प्रोडक्शन देखी जाये तो इसका जो एक रिक्टेशन पीरिट है उसमें ये दूद्ध आठ हजार तक देती है इस से ज्यादा नहीं जा सकती एवरेज देखिज जो एक लेक्टेशन पीरिट में जो उसका दूद है वो कम असकम 12,000 लिटर तक पहुंच जाता है तो लेकिन इसके दूद में फैट काफी ज्यादा है फैट अगर देखे जाए तो पांच तक इसकी फैट है और फ्रीजियन की जो फैट है वो मैक्सिमम 4.2 या 4.4 तक है इस उसका ये एजच दोद में यहीं इसके टोटल सालिट ज्यादा है अस़ कंपेर तू फ्रीजियन के तो इसके अलावा अगर इसकी फीडिंग देखी जा है क्यूंक्क यह अनिमल एक छोटा इनिमल है तो इसकी जो फीड है वो थोड़ी खाती है असरि कंपेर तू फ्रीजई दूसरे अगर हम reproduction की बात करें तो इनकी breeding बहुत मुश्किल है यह natural heat शो ही नहीं करती है जिसमें natural heat के science होती है उसमें animal mountain करता है जंपिंग करता है आवाजें निकालता है लेकिन इसमें कुछ भी नहीं होती है अगर pure freezing को देखा जाए उसके science जो heat के होते हैं बड़े prominent होती है जंपिंग करती है वाजी निकालता है रेस्पलेसनेस उनमें होती है यानि काफी उनमें science जो होती है बंदा दूर से पता चल जाता है यह cow heat में है तो उसमें यह है कि इसके जो natural heat है वो शो नहीं करती जो है ना तो इसी वज़ा से यह जो conceive होती है ना बड़ी लेट होती है mostly इसलिए आप मैंने इन पर मैं काम कर रहा हूं तकरीबन मैंने 20 में से 10 जो pregnant की हुई है वो हमने synchronization program से की हुई है तो reproduction इनकी थोड़ी सी मुश्किल है even मैंने वी हैस की duty लगा ही होती है यह बैठी होती है ना वलवा से हम चेक करते हैं कि म्यूकस तो नहीं आ रहा तो यह है क इसकी थोड़ी सी reproduction मुकलिफ है अगर हम देखे देखा जाया है इनकी disease resistance का तो यह बहुत ज्यादा disease resistance है यह बिमार नहीं होती ना इनने कभी में status हुआ है ना इनने कभी लेमनेस हुआ है यह बिमार पिलकुल ही नहीं होती ना इनको कभी में status हुआ है तो इन यह breed जो है डि जर्सी काउ है इसे आप फ्रीजिन के साथ मिक्स नहीं कर सकते हैं अगर आपने से वैल मेंटेन रखना है तो इने आप अलाइदा रखें अगर आप इनको मिक्स करेंगे तो यह बिमार हो जाती है कमजोर हो जाती है क्योंकि छोटा एनिमल है यह बड़े एनिमल के साथ नही इसके बाद अगर इनकी काविंग देखी जाएं क्योंकि यह जो हमने प्रचेज किये थे यह टोटली प्रेग्नेंट थी और इनकी काविंग बहुत ही एजी होती है कोई ऐसा मसला नहीं होता कोई डिस्टोक यह नहीं था बिल्कुल नार्मा इवन हमने हैल्प भी नहीं की तो इनकी जो काविंग है ना वो भी बहुत ही एजी है नार्मल काविंग होगी कोई असिस्ट नहीं करने पड़ती और इसके इलावा जो इनके काव्ज होती हैं जर्सी के वो भी माशाला डिजीज रिजिस्टेंस है उन्हें भी मैंने नहीं देखा उनको कोई डैरिया हुआ कोई नमूनिया हुआ कोई भी उनमें कोई भी मसला नहीं बनता और अगर उनकी देखी जाए आपको अगर हम देखें उसकी फ्रीजिन काव किस से तो फ्रीजिन काव जाए उनकी जो ग्रोथ है ना वो ज्यादा है इस कंपेर्ट टू जर्सी हम आने देखा है तकरीबान जो फ्रीजिन काव है उसकी ग्रोथ हमने तकरीबान मैक्सिमावट केजी तक विनिंग तक ली है नेकिन जुग जर्सी है उसकी पॉइंट सेवन से उल्यादा नहीं ली तो यह है के इनके जो लेकिन काव जियादा ड़िजीज रिजिस्टेस हैं तो ओवराल यह है के इसके अप रीड़ अची है